नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज 12 अक्टूबर 2022, आज Wipro ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस किए हैं, तो इस रिजल्ट को हम डिटेल में एनालाइज करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट इट. अगर Wipro का इस क्वार्टर का जो टोटल इनकम अगर हम देखते हैं तो लगभग two lakh thirty thousand crore rupees Wipro ने इस क्वार्टर में कमाए हैं। अगर ये टोटल इनकम को अगर हम लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो लास्ट क्वार्टर में कंपनी ने लगभग two lakh twenty thousand crore rupees कमाए थे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ये जो इनकम है इंक्रीज होता हुआ हमको दिख रहा है। अगर ये करंट इनकम को अगर हम last year on year basis पे अगर हम देखते हैं तो लास्ट ईयर कंपनी ने two lakh one thousand crore rupees कमाए थे। तो जो करंट इनकम है year on year on year basis पे भी हमको इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। तो जो कंपनी का टोटल इनकम है क्वार्टर टू का, quarter on quarter basis and year on year basis हमको इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। अगर कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस के बारे में बात की जाए तो इस क्वार्टर में कंपनी ने लगभग one lakh ninety six thousand crore का एक्सपेंस किया है। जो लास्ट क्वार्टर से अगर इसको हम कंपेयर करेंगे तो लास्ट क्वार्टर में कंपनी ने one lakh eighty six thousand crore rupees का एक्सपेंस किया था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़कर one lakh ninety six thousand crore rupees हो चुका है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर कंपेयर करते हैं तो लास्ट ईयर कंपनी का जो एक्सपेंस था one lakh sixty four thousand crore था, जो कि बढ़ बढ़कर इस क्वार्टर में one lakh ninety six thousand crore rupees हो चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर and year on year basis पर जो करंट एक्सपेंस है, करंट क्वार्टर का एक्सपेंस है वो बढ़ चुका है। अगर कंपनी का टोटल एक्सपेंस बढ़ता है तो उसका जो मेन इम्पैक्ट है जो टोटल मार्जिन पे या तो फिर नेट प्रॉफिट पे गिरता है। तो अगर कंपनी का नेट प्रॉफिट देखा जाए तो इस क्वार्टर में कंपनी ने लगभग 29,293 करोड़ रुपीस कमाए। जो लास्ट क्वार्टर से अगर कंपेयर करेंगे तो लगभग 27 करोड़ 27,000 करोड़ रुपीस कंपनी ने कमाया था। तो इस क्वार्टर में बढ़कर 29,000 करोड़ रुपीस हो चुका है। और अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो लास्ट ईयर कंपनी ने जो टोटल प्रॉफिट है thirty one thousand three hundred sixty six crore rupees का टोटल प्रॉफिट कमाया था, जो इस साल और इस क्वार्टर में गिरकर twenty nine thousand two hundred ninety three crore का हो चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी का नेट प्रॉफिट में ग्रोथ दिखाई दे रही है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का प्रॉफिट लगभग थर्टी वन करोड़ रुपीस से sorry thirty one thousand crore rupees से लगभग twenty nine thousand crore rupees हो चुका है।
अगर कंपनी के अर्निंग्स पर इक्विटी शेयर्स की बात की जाए तो इस क्वार्टर में लगभग कंपनी का जो ईपीएस है लगभग 4.86 रुपीज़ का है। जो लास्ट क्वार्टर से अगर हम कंपेयर करते हैं तो लास्ट क्वार्टर में कंपनी का जो ईपीएस था वो 4.69 था, जो कि इस क्वार्टर में बढ़कर 4.86 हो चुका है। अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर हम कंपेयर करते हैं तो लास्ट ईयर कंपनी का जो ईपीएस था वो लगभग 5.36 रुपीज़ था, जो इस क्वार्टर में घटकर 4.86 रुपीज़ हो चुका है। तो जो ईपीएस का वैल्यू है क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो हमको इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है, लेकिन जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रिड्यूस हो चुका है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.